जल का गुण सामान्यत जल जीवन शक्ति को बढ़ाने वाला, तर्पण, मानसिक श्रम को दूर करने वाला, हृदय के लिए हितकारी, मन में आनंद देने वाला, बुद्धिंद्रियों में ज्ञान देने वाला, तन, स्वच्छ, अव्यक्त रस, अर्थात किसी भी मधुरादि रसों की स्थिति शुद्ध जल में नहीं रहती है, मृष्ट, स्वाद में सुख कर, शीत, लघु और अमृत के समान लाभकर होता है। यह सब शुद्ध दिव्य आकाश से गिरने वाले जल का है। गंगा का जल सूर्य चंद्रमा वायु से युक्त होकर जब वह आकाश से नीचे आता है तो वह जल देश और काल के अनुसार लाभकर या हानिकर होता है।